यह अधियर इस्टूडेंट्स और पर्मिट टू वर्क सस्टम अर्थाथ पी टी डबलू होल्डर के लिए इंटर्व्यू था और उसमें जो क्वेस्टन्स पूछेगे उन क्वेस्टन्स को मैं आपके साथ सेयर कर रहा हूं अभी अभी हाल ही में जो है ओमान की कंपनी के लि लिए जाएंगे तो आप इसकी तैयारी करते रहे है प्रेपरेशन करते रहे है जो लोग भी पास आउट हो चुके हैं उनके लिए स्पेसल है जो एसस्टन है उनके लिए स्पेसल है या जो लोग और भी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी काफी यह स्पेसल सिरीज होगा क दुबाई में इंटर्विव था मैं दुबाई में था और अब ही मैं वापस आया हूँ इसलिए मैं आपको फिर कुछ नई चीजों के बारे में बताऊंगा और जानकारी दोगा गल्फ इंटर्विव पर्मिट एक्सपॉल्ट जिसे आप कहते हैं पी टी डबलू अब इससे जो केस्टन्स रिलेटेट वहाँ पे चले जो क्लाइंट के दोरा पूछा गया और अक्सर जो घूमता हुआ वो साथ क्वेस्टन यहाँ पे हैं जरा उनके बारे में एक नजर दे प्रमिट तुवर्क सिस्टम इस रोल अफ क्लेरेंस इन पर्मिट तुवर्क सिस्टम इस इतने क्वेस्टन्स आप पूछे गये यह और भी दो चार क्वेस्टन थे जो इससे रिलेटेट थे तो आई होब कि बहुत सारे क्वेस्टन का जबाब आपको मालूम होगा और जो नहीं मालूम होगा आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर आपको सारे सवाल का जबाब मालूम है तो यह वेडियो आपके लिए नहीं है आप इसमें से क्वेट कर सकते हैं उन लोगों के लिए हैं जो बिलकुल फ्रेसर आपको बताऊंगा इस चीज को जड़ा आप देख लीजिए पहला जो है PTW किस से संबंधित है या किस से संबंध रखता है तो आपका जबाब होगा PTW जो Safe System of Work से संबंध रखता है आपका जबाब होगा PTW आपका जबाब जो होना चाहिए वो क्या होगा Safe System of Work अगर आपसे क्वेश्चन पूचा जाए कि यह किस से संबंधित है यह किसका भाग है यह किसका पार्ट है तो सीधा सा आपका यह sweet and soft answer होना चाहिए क्या होगा कि यह Safe System of Work का भाग होता है उसका पार्ट होता है दूसरा क्वेश्चन अगर which section related to PTW in safety तो सीधा सा इट से पार्ट आफ SSOW Safe System of Work राइट अगला क्वेश्चन होगा what is the permit to work system आखिर क्या है permit to work system क्या है तो आपका जबाब होगा PTW system is a formal documented safety procedure for control high risk ठीक है आप बोल सकते हैं यानि यह एक formal documentation है या paperwork है जो high risk के लिए जो high risk लिए generate किया जाता है और उसके लिए कुछ section बनाएगे उसको हम implement करते हैं उसको follow करते हैं उसको follow करते हैं ठीक है क्या करता है मदद करता है जिससे हम कोई गल्ती न करें कोई रिस्क नहों कोई casualty नहों तो यह section है what is the meaning of cancellation अब एक word आता है permit to work system में cancellation क्या मतलब होता है cancellation का इसी तरह से आप से और भी questions पूछे जा सकते हैं what is the meaning of issuer what is the meaning of isolation इतमाम तरह की चीजें जो है पूछे जा सकते हैं issue receipt clearance and cancellation उसको detail आप कर लिजेगा तो अगर cancellation की बात करें हम तो cancellation का मतलब क्या होता है कि signature of authorized person stating that the isolation have been removed that area has been accepted back and the equipment can be restarted known as cancellation of the permit ठीक है इट में सिधा सा एक बात समझें कि वहां का कार्य समाप्त हो गया है फिर पूना वहां पे कार्य स्टार्ट के जा सकता है क्या यह जो है permit to work system का जो भी टीम था जो काम करने के बास से वहां से वापस आ चुका है ठीक है वहां पे re again काप काम सुरू कर सकते हैं इसका मतलब यह अपता cancellation इसका मतलब complete ठीक है how many section in permit to work system तो permit to work system में कितने section होते हैं तो सिरी सी बात है कि इसमें four section होते हैं जिसे हम issue बोलते है issue receipt clearance and cancellation ठीक है तो इसमें क्या को होता है एक issue करता है एक receipt करेगा एक clearance देगा और एक last में finalize cancellation देगा तो यहां पी एक general way में मैंने एक outline दिया है एक summary दिया है इससे आपको idea detailing और भी question answer आप तयार कर लीजिए अगर आप इस वीडियो पे नए हैं तो इस से related और भी question answer के जो link है मैं description box में देदोंगा वहां से आप उसे check कर सकते हैं यह देख सकते हैं ठीक है next interview बहुत जल्द होने वाला है ओमान के लिए मसकट के लिए और फिर जो है कूबायत के लि यह फ्रेसर कंडिडेट के लिए होने वाला है जी हां यह फ्रेसर कंडिडेट के को हायर किया जाएगा और हो सकता है कि वो सारी companies जो है आपकी आएंगी यहां पर इंडिया में आएंगी और वहां पर होगा यह हो सकता है कि अगर नहीं कोई दिक्कत होता है तो फिर आपका जो है ये टेली कॉंफरेंस के दौरा या वीडियो कॉंफरेंस के दौरा आके इंटर्वीव होंगे जिसमें 150 लोगों के लिए वहां से डिमांड की गई है कि 150 सैस्टी ओफिसर चाहिए वो भी फ्रेसर कंडिडेट चाहिए ठीक है कहीं निवोस की जरुवत नहीं है कहीं कोई इस तरह के विदेशी कोर्सों की जरुवत नहीं है नार्मल अगर आपने कम से कम डिप्लोमा किया हुआ है तो आप इसके लिए अपलाई कर सकते हैं इस जॉब के लिए अपलाई कर सकते हैं जैसे ही notification आएगा interview का date मैं आपको बताऊंगा Dear students Gulf interview PTW का प्रेपरेशन तो आप करते ही रहेंगे साथ में online courses भी available है जो हिंदी और इंग्लिस में आपको मिल जाते हैं especially अगर Gulf में आप काम करना चाहते हैं तीन पाँच कोर्सों में से किसी एक कोर्स को अपना बनाई है like international health safety course industrial fire safety course PTW course, industrial electrical diploma course industrial construction safety course ये सारे कोर्स आप जो है online mode में भी आप कर सकते हैं और अगर आपको पहले से जनकारी है तो professional exam दे करके आप SST से certified हो सकते हैं SST अपने आप में एक brand है जो 113 देशों में इस समय कारेक कर रही है तो उमीद है Dear students कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी और आगे भी आपके लिए काफी फायदेमन साबीत होगा समय समय पे मैं और भी update आपको देता रहूँगा आप बने रही है हमारे साथ इसी के साथ ही आपसे इजाज़त चाहेंगे नेक्स वीडियो में हम पुना हाजिर होते हैं तब तक के लिए विसी ओल दे बेस्ट थाइंक्यू फार वाचिंग थाइंक्यू फार लादने